प्रिय बच्चों, समोच्च रेखा की जो अगली वीडियो है, उस अगली वीडियो में हम अध्ययन करेंगे पठार और कटक के बारे में। पिछली वीडियो में हमने शंक्वाकार पहाड़ी के बारे में पढ़ा। शंक्वाकार पहाड़ी को प्रदर्शित करने के लिए संकेंद्री समोच्च रेखाएँ एक निश्चित दूरी के साथ साथ वहाँ पर बनाई जाती हैं। उसके विपरीत जो पठार की समोच्च रेखाएँ हैं, ये पठार की समोच्च रेखाएँ देखिए किस प्रकार से बनाई जाती हैं। पठार क्या होता है, तो यहाँ पर परिभाषा है पठार की कि समीपवर्ती क्षेत्र से ऊंचा उठा हुआ भूभाग, वह भूभाग जिसका शिखर क्षेत्र लगभग समतल हो, पठार कहलाता है। शिखर क्षेत्र मतलब उसकी जो चोटी वाला जो हिस्सा है वह समतल होता है, तो उसे हम पठार कहते हैं। पठार दिखलाने के लिए समोच्च रेखाएं किनारों की ओर पास-पास बनाई जाती हैं, जबकि मध्यवर्ती भाग में समोच्च रेखाएं बिल्कुल भी नहीं बनाते। जैसे इस चित्र में आपके सामने स्पष्ट है कि अगल-बगल के जो किनारे हैं समोच्च रेखाओं के, वहाँ पर समोच्च रेखाएं पास-पास बनाई गई हैं, जबकि बीच का भाग समोच्च रेखाओं से रहित है, वहाँ पर समोच्च रेखाएं अनुपस्थित हैं, नहीं बनाई गई। तो इन सभी समोच्च रेखाओं को लगभग बीच में से काटती हुई प्रक्रिया हमारी यही रहेगी हमेशा। इन सभी समोच्च रेखाओं को बीच में से काटती हुई एक रेखा बना देते हैं, ए बी रेखा। और ये ए बी रेखा अब अधिकांश समोच्च रेखाओं को काटती है, तो ये ए बी रेखा जैसे यहाँ पर देखिए कि सबसे पहले ये जो समोच्च रेखाएं हैं, इन समोच्च रेखाओं की मापनी आपके सामने अंकित है या हमने अंकित कर ली है। तो इसी मापनी के अकॉर्डिंग नीचे की तरफ इस चित्र का जो नीचे वाला जो दूसरा ब्लॉक है, उस नीचे वाले ब्लॉक में इन समोच्च रेखाओं के अकॉर्डिंग यहाँ पर हमें मापनी तैयार करनी है। जैसे समोच्च रेखाओं की हाइट दे रखी है 900 से लेकर 1200 मीटर तक, तो यहाँ पर हम ने उन्हीं समोच्च रेखाओं के ऊंचाई को ध्यान में रखते हुए मापनी को अंकित कर लिया है। अब देखिए कि किस प्रकार से इस पठार की ये जो स्थलाकृति है, इस स्थलाकृति का निर्माण होगा। ए बी रेखा जहाँ पर अब अपन को सबसे पहले ए बी रेखा पर रह चलना होता है, तो ए बी रेखा जहाँ पर भी सबसे पहली समोच्च रेखा को काटेगी। सबसे पहली समोच्च रेखा कौन सी काट रही है ये? 900 मीटर वाली। तो सबसे पहले जो 900 मीटर वाली समोच्च रेखा को जहाँ पर भी ए बी रेखा ने काटा है, उसी स्थान से एक परपेंडिकुलर अथवा एक लंब आपको नीचे की ओर डालना है। और जो लंब डलेगा नीचे की ओर, वो कहाँ तक डलेगा? 900 मीटर तक। जो पैमाने में आपने जो पैमाना बनाया है, इस पैमाने में 900 मीटर की हाइट तक वह लंब आपका नीचे की ओर डाला जाता है। उसके बाद जो नेक्स्ट समोच्च रेखा है, वो है 1000 मीटर की। तो 1000 मीटर की समोच्च रेखा जहाँ कहीं भी ए बी रेखा को काट रही है, उस स्थान से नीचे की ओर लंब डाला जाएगा और वह लंब भी नीचे मापनी में 1000 मीटर पर जाकर रुक जाता है। तो इस प्रकार से ए बी रेखा को जहाँ कहीं भी विभिन्न समोच्च रेखाओं के द्वारा काटा जाता है, उसी स्थान से एक लंब हम नीचे की ओर खींचते जाते हैं और उस लंब को जो खींचने की लिमिट है, वो लिमिट है कि लंब आपको वहाँ तक डालना है। जैसे 900 मीटर से आपने प्रारंभ किया, ए बी रेखा से प्रारंभ किया 900 मीटर की समोच्च रेखा का, तो मापनी में 900 मीटर तक आपने उस लंब को अंकित किया। यदि हज़ार मीटर की समोच्च रेखा से प्रारंभ कर रहे हो तो मापनी में हज़ार मीटर पर जाकर उसको एंड कर दिया। तो इस प्रकार से जिस ऊंचाई की समोच्च रेखा से लंब डाला जाता है, उस लंब को उसी ऊंचाई या उसी ऊंचाई वाली समोच्च रेखा या उसी ऊंचाई वाली समोच्च रेखा की जो, जो मापनी है, उस मापनी पर जाके उस लंब को समाप्त कर दिया जाता है। तो इस प्रकार से ये जो चार समोच्च रेखाएँ हैं, इन चारों समोच्च रेखाओं को जहाँ जहाँ भी ये लंब डल जाते हैं, उन सभी पॉइंटों को हम आपस में एक दूसरे के साथ मिला देते हैं और इस प्रकार से एक पठार नुमा आकृति का यहाँ पर निर्माण होता है। जो तीसरी आकृति है वह है कटक की। कटक किसे कहते हैं? देखिए, अपेक्षाकृत लंबी एवं संकीर्ण पहाड़ी अथवा पहाड़ियों की श्रृंखला को कटक कहा जाता है। या तो एक सिंगल पहाड़ी भी हो सकती है लंबी पूरी, अथवा विभिन्न जो छोटी छोटी पहाड़ियाँ हैं उन पहाड़ियों की श्रृंखला को कटक के नाम से जाना जाता है। इसके किनारे प्राय तेज ढाल वाले होते हैं। इस उच्चावच लक्षण को दीर्घ वृत्तानुसार समोच्च रेखाओं के द्वारा प्रकट किया जाता है। तो जो कटक है, उस कटक को प्रदर्शित करने के लिए जैसा आपने शंक्वाकार पहाड़ी की समोच्च रेखाएँ बनाई थी कुछ देर पहले या पिछले वीडियो में तो उसी प्रकार से कटक की समोच्च रेखाएँ बनती हैं। लेकिन चूँकि कटक एक सीरीज़ है, एक श्रृंखला है, इसलिए वहाँ पर शंक्वाकार पहाड़ी की विभिन्न श्रृंखलाएँ, विभिन्न श्रृंखलाओं में शंक्वाकार पहाड़ी की समोच्च रेखाओं का निर्माण किया जाता है। जबकि शंक्वाकार पहाड़ी में पहाड़ी अकेली थी वहाँ पर, इसलिए संकेंद्रीय वृत्तों का एक झुंड हमने वहाँ पर तैयार किया था। जबकि यहाँ में, यहाँ पर उन सभी जो पर्वतीय श्रृंखलाएँ हैं, उन सभी पर्वत श्रृंखलाओं को प्रकट करने के लिए समोच्च रेखाओं की एक पूरी की पूरी श्रृंखला हम यहाँ पर बनानी पड़ती है। तो इस प्रकार से देखिए, जैसे शंक्वाकार पहाड़ी वाले डायग्राम में हमने बनाया था, संकेंद्रीय वृत्त वहाँ पर बनाए गए थे। उसी प्रकार से कटक को प्रदर्शित करने के लिए, जैसे यहाँ पर हमने ये मान के चलिए कि तीन पहाड़ियों की एक श्रृंखला है, उसको प्रकट करने के लिए तीन जोड़ों में संकेंद्रीय वृत्तों की हम यहाँ पर रचना कर देते हैं। आकृति बनाने का फिर से वही सीधा सा एक हिसाब है कि जितनी भी हमने समोच्च रेखाएँ बनाई होती हैं, उन सभी समोच्च रेखाओं को लगभग बीच में से काटते हुए एक ए बी रेखा बनाई जाती है और नीचे की ओर जो समोच्च रेखाएँ बनती हैं, उनके नीचे वाले भाग में समोच्च रेखाओं की हाइट के अनुसार मापनी का यहाँ पर निर्माण किया जाता है। तो बार बार अब आपको यही समझाना उचित नहीं रहेगा कि भाई किस प्रकार से ये नीचे की आकृति यहाँ पर बनती है। फिर भी एक बार और देखिए कि जो भी हमारे पास समोच्च रेखाएँ हैं, उन सभी समोच्च रेखाओं को काटने का सबसे ज़्यादा एक यही उपयोगी वो होता है कि उन समोच्च रेखाओं को वहाँ से काटना प्रारंभ करना चाहिए जहाँ पर ए बी रेखा अधिकांश रेखाओं को स्पर्श करती हुई गुजरती हो। तो जितनी भी समोच्च रेखाएँ हैं, उन सभी समोच्च रेखाओं को काटते हुए यहाँ पर एक हमने ए बी रेखा बना दी है। कुछ समोच्च रेखाएँ मान लीजिए ऐसी रह भी जाती हैं जिनको ए बी रेखा के द्वारा, एक सीधी ए बी रेखा के द्वारा काटना संभव नहीं हो, तो उससे भी हमें कोई फर्क नहीं पड़ रहा है। यह आवश्यक नहीं है कि सभी रेखाओं को, सभी समोच्च रेखाओं को ए बी रेखा के द्वारा काटा जाए।
फिर जैसा आपने पिछले दोनों चित्रों में किया, जहाँ जहाँ पर भी ए बी रेखा समोच्च रेखाओं को काटती है, उन स्थानों से उसी ऊंचाई वाली मापनी तक हमको लंब डालने हैं। तो इस प्रकार से लंब डाले जाते हैं और उन सभी लंबों का जो एंड पॉइंट होता है, उस एंड पॉइंट को आपस में मिलाने से इस प्रकार से आपको कटक की जो आकृति है, वो कटक की आकृति प्राप्त होती है और आपको बिल्कुल ऐसा प्रतीत हो रहा है जैसे यहाँ पर ये कटक के रूप में तीन छोटी छोटी पहाड़ियों की श्रृंखला तैयार है। तो इस प्रकार से जो लंबी और संकीर्ण पहाड़ी होती है वो अथवा पहाड़ियाँ होती हैं, पहाड़ियों की श्रृंखला होती है, उसे कटक के नाम से जाना जाता है और कटक को प्रदर्शित करने के लिए दीर्घ वृत्ताकार समोच्च रेखाएँ बनाई जाती हैं। धन्यवाद।